भारत के गोल्डन बॉई कहे जाने वाले नीरज चोपना ने इस बार के ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीत कर भारत को दिया है जिसके बाद अब भारत का गोल्ड मेडल जीतने का सपना तूटता हुआ दिखाई दे रहा है नीरज ने 89.45 मीटर दूर तक जैवलिन फेका वहीं पाकिस्तान के अरसद नदीम ने 92.97 मीटर जैवलिन फेक कर रिकॉर्ड बनाया है और पाकिस्तान को गोल्ड मेडल जीत कर दिया है नीरज के सिल्वर मेडल जीतने पर पीम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेट फार्म एक्स पर उन्हें बधाई दी पीम ने अपने पोस्ट में लिखा नीरज उत्कृष्टता के साक्षात उताहरण हैं उन्होंने बार-बार अपनी प्रतिभा दिखाई है भारत को खुशी है कि वह एक बार फिर ओलम्पिक में सफल रहे है आपको बता दें कि पाकिस्तान के अरसद नदीम ने 40 साल के बाद पाकिस्तान को एक गोल्ड मेडल दिलाया है हाला कि उनकी सफलता पर आरोब भी लग रहे हैं कहा जा रहा है कि नदीम ने जैवलीन फेकने के पहले ड्रक्स का इस्तिमाल किया है